नमस्कार, मैं शोबना नारायन हूँ, मैं कथक की छेत्र में मेरा पहला कदम धाई साल की उम्मरे में पड़ा, जब मेरी माँ मुझे उंगली पकड़ के ले गई साधना बोस जी के पास कलकते में, उस जमाने में साधना बोस बहुत ही हमारे हिंदुस्तान के और पर्टिक्लि बिंगल की फेमिस डांस अक्ट्रिस थी, और उन्होंने मेरा पेर पकड़ पकड़ के मुझे कथक का पहला ताथ ही ताथ करवाया, और उसके बाद मेरे पिताजी का अतबादला बॉम्बे हो गया, तो वहाँ गुरु कुंदरलाल जी से सीखा, और जब दिल्ली आय तो गु 1971 से एग्दम प्रोफेशनल हो गया, और प्रोफेशनली रेकिगनिशन मिला अज़ा सोलो आर्टिस्ट और तब से आज तक वह सफर चलते आ रहा है, लेकिन इस दौरान बहुत सीखने को मिला, हर पल सीख रही हूँ, हर दिन सीख रही हूँ, 72-73 में जब मेरी पहली गुरू साधना बोस जी का निधन हुआ, तो उनकी छोटी बहन जो बहुत ही हमारी मशूर ठुमरी गायका थी, नैना देवी, उन्होंने मुझसे साधना जी के पुराने आइटम्स करवाए, मेमोरियल कॉंसर्ट में, और वो सब सब पहला मेरा कदम पढ़ा सूफी के छेतर में, क्योंकि उनका साधना बोस जी का एक बहुत ही पैट आइटम था, उमर खयाम, तो वो उमर खयाम मैंने उस जमाने में किया, 1973-74 में, और उसके बाद, 1977-78-79 में फिर वही नैना जी ने मुझे रूमी से परिचह करवाया, और फिर रूमी की बास ने बिश्नु अजने चुँखायत मी कुनत, तो तब से वो मेरा सफर जो है, सोचने का कि हर इजम में, वो हमारी वैशनविजम हो, या हिंदू इजम हो, या सूफिजम हो, सभी में हम आत्मा परमात्मा से मिलने की इच्छा रखती है, लालसा रखती है, उसमें भाशा हो सकती, लेकिन चीज वही है, और वही हमारे कर्थक में, और वो शायद मुझे गाइड करते रहा, और जब मैंने, और क्योंकि ऐसे परिवार में जन्मे पले, तो जहां कि हिंदी साहित्य, संस्क्रिट साहित्य, और दर्शन शास्त्र का बहुत ही जोर था, तो मैथली शर् गुप्त की रचना जब मैंने पढ़ा तो यशोधरा पर मैं मुग्ध हो गई, और मैं यशोधरा 1978-79 से करती आ रही हूँ, इसी तरह से अलग-अलग, तो साहित्य के छेत्र से मेरा बच्पन से लगाव था, और वो शायद कहीं न कहीं मेरे डांस में दिखता है, जो समाज स सेवा की भावना मेरे घर में थी, वो कहीं न कहीं डांस में दीखता है, और मैं सिर्फ आगे चलती, क्योंकि यही एक है, अपनी जो है, वो लालसा यही है, कि मैं उस ईश्वर में जाकर के मिल जाओं, और आज तक वही चल रही हूँ, वो पूजा है मेरी, वही साधना है, और मैं इस पूजा के जरिये मैं ईश्वर को रोज प्रार्थना करती हूँ, और अपने डांस के जरिये रोज प्रार्थना करती हूँ, और ईश्वर से बस एक ही मेरी मांग है कि, हे ईश्वर मुझे वो शक्ति दे कि मैं अंतिम सांस तक उनकी मैं सेवा कर सकूँ डांस के अजय दिये.